नमस्कार जी, आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कि जो 135 दिव्यांगों की जो पोस्टें आई थी बैकलॉग की, उनकी जो सूची है वो आ चुकी है। जो सेलेक्ट उम्मीदवार हुए हैं उनकी सूची अपलोड कर दी गई साइट पर। अब हम मेन मुद्दे की अपनी जो बात है वही बात कर लेते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी वीडियो बनाया था कि कौन मास्टर लगने के लायक है और कौन नहीं है, तो पहले मैंने वीडियो बनाया तो कुछ लोग बोल रहे थे कि आप तो एससी कैटेगरी पर प्रहार कर रहे हो। तो मैं बता दूँ कि मेरा किसी एक कैटेगरी को लेकर वीडियो नहीं होता है, मैं तो हर एक कैटेगरी के लिए बनाता हूँ कि कौन मास्टर लगना चाहिए और कौन नहीं लगना चाहिए। तो दोस्तों अब यहाँ मैं आपको बता देता हूँ, देखिए आप जो ये <clears throat> master cadre की जो लिस्ट आई है, सिलेक्शन लिस्ट, ये ऑर्थो वालों की है, जो ऑर्थो हैंडीकैप्ड होते हैं, और मैं खुद ऑर्थो कैटेगरी से हूँ हैंडीकैप्ड। अब ध्यान से सुन लेना, कहीं ये बोलो कि ये तो ऐसी कैटेगरी पे प्रहार कर रहा है। ये लिस्ट आई है तो ये देखिए, मैं वो ऐसा नहीं बोलता कि सभी कैंडिडेट ऐसे होते हैं। देखिए बहुत अच्छे नंबर लिए हैं, एक सौ चौंतीस, एक सौ तेईस, एक सौ तेईस, एक सौ इक्कीस, जो भी है, किसी के नाम से हमें कोई लेना देना नहीं है यहाँ पर, ठीक है जी, किसी का नाम से हमें कोई लेना देना नहीं है। तो बहुत अच्छे कैंडिडेट है, इनका सिलेक्शन हुआ। अब नीचे आते आते देखिए आप, 80 नंबर, चलो 80 तक ठीक है, 70 नंबर तक ठीक है, लेकिन अब बात कर लेते हैं हम, ये देखिए 42 नंबर चाहिए कोई भी है, हमें किसी के नाम से कोई लेना देना नहीं है। 45 नंबर, 48 नंबर, 56, 57। तो ये देखिए कितना मतलब है इसमें कि जो 42 नंबर वाले हैं और जो 42 नंबर वाले हैं, 45 नंबर वाले हैं, 48 नंबर वाले हैं, इनके खुद के 33% नंबर नहीं है। जैसा कि हमारे शिक्षा विभाग में ये प्रावधान है कि जो 33% से कम नंबर लेके आएगा स्टूडेंट, उसे फेल करार दिया जाएगा, फेल। तो बताइए ये टीचर पास है क्या? ये टीचर पास हैं जिनके 42 नंबर आए हैं, 45 नंबर आए हैं, 48 आए हैं, 56 आए, कि ये क्या ये टीचर लग सकते हैं, पास है? चलो ये तो गवर्नमेंट का प्रावधान है कि इसमें कोई पास मार्क नहीं रखा हुआ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ पास मार्क होना चाहिए। यहाँ पे आप खुद देख सकते हो। अब देखिए ऐसा तो है नहीं कि और हैंडीकैप्ड स्टूडेंट है वो पढ़ नहीं सकते हैं। ये देखिए ये रहे एक सौ चौंतीस चौंतीस नंबर, एक सौ तैंतीस नंबर लेने वाले भी हैं, लेकिन ये देखिए आप बिल्कुल नीचे आ जाइए तो ये हमारे शिक्षा के लिए एक बहुत बड़ी त्रासदी है। इसमें आप देख सकते हो कितने कम नंबर वाले जो हैं वो सिलेक्शन हो रहा है उनका।
तो पिछली वीडियो में कुछ लोगों ने बोला था कि इस बार जो मास्टर कैडर का पेपर था वो एससी कैटेगरी को बदनाम करने के लिए बनाया गया था। कुछ लोगों के कमेंट थे कि पेपर ही ऐसा बना दिया एससी कैटेगरी को बदनाम करने के लिए। देखिए जी पेपर कैसा बना दिया है, नंबर लेने वाले तो एक सौ चौंतीस, एक सौ तेईस, एक सौ तेईस, एक सौ इक्कीस ये ये ले ये ले रखी, वही पेपर इन्होंने अटैम्प्ट किया है। तो ये बताना मेरा इसका मुख्य मकसद है कि एक पास मार्क तो रखा जाना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि बिल्कुल ही लो लेवल के जो मार्क्स प्राप्त करने वाले हैं वो तो कम से कम टीचर की जॉब में न आए। बहुत बहुत धन्यवाद।